ऑल राइट, एक बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव डिस्कशन करूंगा आप लोग के लिए। शॉर्ट नोट्स बनाना एडवांटेज होगा या फिर डिसएडवांटेज होगा। एक्चुअल में देखा जाएगा हर चीज़ का अपना एडवांटेज होता है, हर चीज़ का अपना डिसएडवांटेज होता है। मेडिसिन में अगर आप प्रॉपर तरीके से यूज़ करोगे उसका एडवांटेज मिलता है, ओवर यूज़ करोगे उसका डिसएडवांटेज मिलता है। तो शॉर्ट नोट्स एक वैसा मेडिसिन है जो आपको एक अच्छा रैंक अचीव करने के लिए हेल्प कर सकता है। तो उसका मैं आपको यूज़ बताता हूँ कैसे करना है। जनवरी में आपको 10 मॉक टेस्ट देने हैं और मेजोरिटी ऑफ द लोग अल्टरनेट डेज मॉक टेस्ट लिखेंगे। जो भी बीच में गैप्स मिल रहे हैं उसमें मैक्सिमम सब्जेक्ट्स रिवाइज करने की कोशिश करेंगे। अगर आपको पाँच पाँच दिन का गैप मिलता, दस दस दिन का गैप मिलता तो आप शॉर्ट नोट्स नहीं बनाते, पर आपको हर मॉक टेस्ट के बीच में एक या फिर दो दिन का गैप मिल रहा है, इसलिए आप शॉर्ट नोट्स से रिवाइज करना प्रीफर करोगे। तो आप दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक जो भी सब्जेक्ट्स रिवाइज करोगे यूजिंग मेन नोट्स रिवाइज करोगे, यूजिंग नोटबुक रिवाइज करोगे। पर जब ये आपको मॉक टेस्ट से पहले रिवीजन करनी है सब्जेक्ट्स की, तभी आप रिवाइज कर रहे हो यूजिंग शॉर्ट नोट्स। तो शॉर्ट नोट्स का यूज़ कहाँ पे करना है? अपने मॉक टेस्ट लिखने से पहले या फिर सिर्फ जनवरी के मंथ में, उससे पहले नहीं। पर एक एस्पिरेंट शॉर्ट नोट्स बनाता क्यों नहीं है? क्योंकि उसे बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस लगता है, बहुत ज़्यादा टाइम वेस्ट लगता है। जिस टाइम में वो एक नया कॉन्सेप्ट पढ़ सकता है, जिस टाइम में वो एक वीक कॉन्सेप्ट को स्ट्रॉन्ग कर सकता है, ज़्यादा न्यूमेरिकल सॉल्व कर सकता है, एक कॉन्सेप्ट में क्या इंक्लूड करना है, क्या एक्सक्लूड करना है, इतना ज़्यादा सोचने से अच्छा है मैं जो चीज़ें हो चुकी हैं या फिर जो चीज़ें बाकी है उसे कवर करने की कोशिश करता हूँ। तो टाइम बचाने के चक्कर में वो वो उस टाइम की प्लानिंग नहीं कर रहा कि जनवरी में वो क्या करेगा, मॉक टेस्ट देने से पहले वो क्या करेगा। अगर आप शॉर्ट नोट्स फिर भी नहीं बनाना चाहते, आपके पास एटलीस्ट हैंडबुक होना चाहिए और आप handbook side by side refer करो जब भी आप कोई कॉन्सेप्ट पढ़ रहे हो। वो कॉन्सेप्ट किस पेज में आते हैं उस हैंडबुक में, या आप रिफ़र करने की कोशिश कर सकते हो। पर मेरे हिसाब से अगर आप खुद के हाथों से शॉर्ट नोट्स बनाओगे जिसमें भी आप डिफ़िकल्टी फेस कर रहे हो या फिर जो भी प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस में आपने कॉन्सेप्ट मैक्सिमम देखे हैं उसे इंक्लूड करो, एक अच्छे शॉर्ट नोट्स बनाओ। हर सब्जेक्ट के लिए at least ten to fifteen pages के शॉर्ट नोट्स होने चाहिए। अगर आप शॉर्ट नोट्स बनाओगे उसका क्लियर एडवांटेज आपको जनवरी के मॉक टेस्ट में मिलेगा। ठीक है, शॉर्ट नोट्स यूज़ कब तक नहीं करना है? दिसंबर थर्टी फर्स्ट तक नहीं करना है। पर क्या जनवरी के कंप्लीट मंथ में आप शॉर्ट नोट्स रिवाइज करते रहोगे? GATE exam से पहले भी आप शॉर्ट नोट्स रिवाइज करते रहोगे? यहीं पे इम्प्रोवाइज्ड strategy आती है जो मैं आपके साथ बताना चाहता हूँ। ओवर यूज़ नहीं करना है मेडिसिन का। अगर ये ई एस सी एग्ज़ाम होती या फिर किसी पी एस यू की एग्ज़ाम होती जिसमें डायरेक्ट क्वेश्चंस आते हैं, ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल ज़्यादा लॉजिकल क्वेश्चंस नहीं आते, तो मैं आपको बोल देता आप शॉर्ट नोट्स ही रिवाइज करते रहो। पर GATE exam में 20 मार्क्स के क्वेश्चंस डायरेक्ट फार्मूला बेस्ड हो सकते हैं, पर majority of the question conceptual होते हैं, लॉजिकल होते हैं। उन्हें क्रैक करना है तो कॉन्सेप्ट आना चाहिए, लॉजिकल अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, वो कहानी पता होनी चाहिए जो सब्जेक्ट में थी और वो कहानी आपके नोटबुक में प्रेजेंट थी।
ठीक है। तो GATE exam से 10 दिन पहले आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको अपना मॉक टेस्ट लिखना स्टॉप करना है। ये हो सकता है अभी तक आपको किसी ने बताया ना हो, पर अगर आप ध्यान से सोचोगे या फिर अगर आप अपने फैकल्टी से भी सजेशन लोगे कि मैंने आपको ऐसा बताया, तो वो भी शायद से आपको यही strategy अप्लाई करने के लिए प्रिफर करेगा। strategy क्या है कि GATE exam से 10 दिन पहले मैं मॉक टेस्ट लिखना पसंद नहीं करूँगा। मैं क्या करूँगा, 10 के 10 दिन अपने नोटबुक से रिवाइज करने की कोशिश करूँगा। ये मुझे क्या हेल्प करेगा सर, मेरे जो भी कहानी थी कॉन्सेप्ट की उसे मैं वापस से फ्रेश रिवाइज कर रहा हूँ। जो भी मेरे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन से मुझे डिफिकल्टी फेस हो रही थी, मैंने स्टार मार्क किए थे, उससे रिवाइज करने की कोशिश कर रहा हूँ इस 10 दिन में। जो भी मेरे मिस्टेक्स मैंने किए थे, मिस्टेक के नोटबुक मैंने लिखा था, वो मैं रिवाइज करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो 10 दिन पहले आपको कोई मॉक टेस्ट नहीं लिखना है, सिर्फ रिविजन होगी यूजिंग मेन नोट्स, और जो भी आपके डिफिकल्ट क्वेश्चंस थे या फिर जो मिस्टेक्स थे उसे आप रिवाइज करोगे, ठीक है। शॉर्ट नोट से आपको कब रिवाइज करना है, सिर्फ उसी टाइम स्पैन में रिवाइज करना है जब ये आप मॉक टेस्ट लिख रहे थे तब। हम मॉक टेस्ट के लिए क्यों नहीं रिवाइज कर रहे यूजिंग मेन नोट्स? क्योंकि आप कर नहीं सकते, आपको ज़्यादा से ज़्यादा मॉक टेस्ट लिखना है तो आपको वो कम टाइम मिलेगा बीच में, हर मॉक टेस्ट के बीच में, इसलिए आप शॉर्ट नोट से रिवाइज करना प्रेफर कर रहे हो। पर GATE exam के लिए हम वो चीज़ प्लान कर सकते हैं 10 दिन पहले रोक कर खुद को, राइट। तो GATE exam से पहले 10 दिन रुक जाना है, मॉक टेस्ट लिखना बंद कर देना है, और तब आप सिर्फ अपने मेन नोट्स रिवाइज करोगे, सारी कहानी आपके सामने फ्रेश हो जाएगी, सारे कॉन्सेप्ट्स आपके सामने फ्रेश हो जाएंगे। हर दिन अगर एक सब्जेक्ट भी रिवाइज करोगे तो भी 10 के 10 सब्जेक्ट रिवाइज हो सकते हैं, राइट। तो ये है एक बेहतर strategy एक GATE exam में एक बेहतर रैंक अचीव करने की और शॉर्ट नोट्स को मेडिसिन की तरह यूज़ करने की। मुझे नहीं पता अभी तक आपको किसी ने ये सारी चीज़ें बताई होगी कि नहीं, पर मैं ये इसी चीज़ के बारे में सोचते रहता हूँ, GATE exam के बारे में सोचते रहता हूँ, बहुत लोगों से सजेशन लेते रहता हूँ, और ये जो भी मैंने सजेशन लिए हैं बहुत ही एक्सपर्ट लोगों के साथ ले मैंने डिस्कशन करके आपको बताया है। ये मैं अपने मन से सिर्फ आके बता नहीं रहा हूँ, अच्छे लोगों से जिन्होंने I S exam, GATE exam में बहुत ही बेहतरीन रैंक अचीव करा है, उसके बाद एक कॉम्प्रिहेंसिव strategy मैं आपको बता रहा हूँ। शॉर्ट नोट्स बनाओ या फिर हैंडबुक यूज़ करो, सिर्फ तब जब ये आप मॉक टेस्ट लिख रहे हो तब। पर GATE exam से 10 दिन पहले अगर आप मेन नोट्स रिवाइज करोगे ज़्यादा एडवांटेज मिलेगा, ठीक है। और GATE exam के 1-2 दिन पहले आपको कुछ भी रिविजन नहीं करना है, कुछ भी, कुछ भी नहीं करना है। एक दिन, एक दो, एक दो दिन पहले सिर्फ रेस्ट करना है। पर GATE exam के 10 दिन पहले आप मेन नोट्स से रिवाइज करने की कोशिश कर सकते हो और 2 दिन पहले एग्जैक्टली GATE exam के पहले खुद को रोक सकते हो, आइडियल रह सकते हो।
तो ये मैं आपको अवेयर करना चाहता हूँ कि ये टाइम के लिए प्रिपेयर रहो और शॉर्ट नोट्स बनाओ और मेन नोट्स का भी सिग्निफिकेंस समझो। मेन नोट्स आपको रिवाइज करने हैं वापस से दस दिन पहले। तो ये एक अच्छी strategy है और अगर आपको फिर भी कोई डाउट है तो आप मुझे Instagram पे पूछ सकते हो। मेरा Instagram का लिंक डिस्क्रिप्शन में होगा। और मैंने एक नया चैनल बनाया है जहाँ पे मैं बहुत सारे टॉपर्स की, इंजीनियर्स की स्पेसिफिक जो भी सक्सेसफुल इंजीनियर्स होके निकले हैं उनके मैं लाइफ की जर्नी बताने वाला हूँ ताकि आप मोटिवेट हो सको और आप रिलेट कर सको कि हर टॉपर या फिर हर सक्सेसफुल इंसान भी उसी फेज़ से निकलता है जिस फेज़ में अभी आप प्रेजेंट हो। अभी के टाइम पे फैमिली बहुत ज़्यादा आप पे प्रेशर डालती होगी क्योंकि आप उनके सामने ही प्रिपेयर कर रहे होगे। उन्हें लग रहा होगा कि मेरा बेटा आठ घंटे पढ़ रहा है, बेटी दस घंटे पढ़ रही है, क्लासेस भी लगाया है, तो ऑफकोर्स सक्सेस सक्सेसफुल होके निकलेगा। पर ज़रूरी नहीं है आप सक्सेसफुल होके निकलोगे और ये आपको पता होना चाहिए। पर इसका मीनिंग ये भी नहीं है कि हम अपना प्रिपरेशन करना बंद कर देंगे। उन्हें इग्नोर करो, वो नहीं समझ सकते, ना ही उन्हें समझाने की ज़रूरत है। और रही बात रिवीजन करने की, तो रिवीजन करना होगा। और अभी आप कैसे रिवाइज़ करोगे? प्लेन पेजेस लो और अभी के टाइम पे जब आप फर्स्ट टाइम रिवाइज़ कर रहे हो, हर चीज़ प्लेन पेजेस पे देख देख के रिवाइज़ करने की कोशिश करो। स्टार्ट टू एंड पूरे कॉन्सेप्ट की कहानी लिखो, फर्स्ट चैप्टर के बाद सेकंड चैप्टर के बाद, ऐसे लास्ट चैप्टर तक जाओ। जिस सीक्वेंस में आपके नोटबुक में सारी चीज़ें लिखी है उस सीक्वेंस में सारे प्लेन पेजेस में इंफॉर्मेशन लिखते जाओ और रिवाइज़ करते जाओ फार्मूलाज, और जो भी कॉन्सेप्ट्स हैं उसे विजुअलाइज़ करो या फिर दिमाग में याद करने की कोशिश करो। इस तरह से आपको रिवाइज़ करने हैं। ऐसे जब भी आप बहुत बार रिवाइज़ करोगे मल्टीपल सब्जेक्ट्स तो प्लेन पेजेस की ऐसी बड़ा बंडल आपके सामने तैयार हो जाएगा। और जब ये वो बंडल आप जनवरी में देखोगे, आपको खुद को ही बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा कि मैंने इतनी ज़्यादा रिवीजन की, इतने प्लेन प्लेन पेजेस पे मैंने बार बार कॉन्सेप्ट्स लिखकर रिवाइज़ किए हैं। तो ये सारा चीज़, छोटा छोटा चीज़ आप अपने प्रिपरेशन में ऐड कर सकते हो और खुद ही खुद को मोटिवेट कर सकते हो। मैं इतना ही रखता हूँ वीडियो, और हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then.